नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल edutuber dev में। तो दोस्तों, कुछ ही समय पहले मैंने एक वीडियो जारी करके आपको अपडेट दिया था कि नाइन्थ के और इलेवेंथ का जो दोस्तों टाइम टेबल जारी कर दिया था आरबीएसई यानी कि Rajasthan board of secondary education ने। तो दोस्तों अब प्रश्न ये था कि बोर्ड की प्रायोगिक परीक्षाएं कब से, तो दोस्तों इस वीडियो में इसी ऑथेंटिक अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की सीनियर सेकेंडरी कक्षाओं की प्रायोगिक परीक्षाएँ एक अप्रैल से शुरू हो रही है। दोस्तों माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने सभी परीक्षाओं के रोल नंबर जारी कर दिए हैं। संस्था प्रधान बोर्ड की जो वेबसाइट है उससे अपने अभ्यर्थियों के रोल नंबर डाउनलोड कर सकेंगे। बोर्ड की प्रायोगिक परीक्षाएं संस्था प्रधानों और बाह्य परीक्षकों को जो परीक्षा की तिथियां हैं वो तय करके जिला स्तर पर स्थापित नियंत्रण कक्ष को नए बनाए गए गूगल फॉर्म्स ऐप पर जो है ये डालनी होगी। दोस्तों हालांकि आगे थोड़ी सी इसमें करेक्शंस वगैरह हैं तो काफ़ी सारे एरर्स भी देखने को मिले यहाँ पे। अब दोस्तों इसकी पुष्टि करानी होगी। ये तिथियां एक अप्रैल से तीस अप्रैल के बीच की होनी चाहिए, तो अलग-अलग स्कूल का हो सकता है मैटर, और एक अप्रैल के बाद और तीस अप्रैल से पहले होनी चाहिए क्योंकि मई में फिर बोर्ड एग्जाम्स आ जाएंगे तो उसमें ये प्रैक्टिकल्स नहीं हो पाएंगे। दोस्तों बोर्ड ने प्रायोगिक परीक्षा भी दो पारियों में कराना तय किया है। पहली पारी सुबह साढ़े नौ से तथा दूसरी पारी जो है वो दो बजे से होने वाली है। कोई भी संस्था प्रधान अपनी इच्छा से प्रायोगिक परीक्षा का समय और पारी तय नहीं कर सकेंगे, तो बिल्कुल वो अपने हिसाब से इसमें चेंजेस नहीं कर पाएंगे। अब दोस्तों इसमें आगे ऐसी दो, दोस्तों अपडेट निकल के आ रही है। देखिए क्या है कि इससे पहले तक प्रायोगिक परीक्षाओं का समय तय नहीं था। बाह्य परीक्षक संस्था प्रधान को अपनी सुविधा अनुसार तिथि बता देता था और दिन भर प्रायोगिक परीक्षाएं चलती थी। तो दो लोग बाहर से आते थे, बड़े बुजुर्ग आप कह दीजिए, अनुभवी लोग, वो आते थे और वो अपने हिसाब से टाइम पहले बता देते हम उस दिन को इतने बजे आएंगे, आप जो है प्रैक्टिकल जो है अनाउंस करवा दीजिए। तो ऐसे करके प्रक्रिया थी, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब बोर्ड ने तय कर दिया साढ़े नौ बजे और दो बजे इसी टाइम पे होनी चाहिए ताकि विद्यार्थियों को कोई परेशानी नहीं हो। अब दोस्तों दिन भर प्रायोगिक परीक्षाएं नहीं चलेंगी। जिस अब जिस पारी में प्रायोगिक परीक्षा तय होगी उसी में जो है बैच में जो है परीक्षाएं तय होंगी और वहीं में उसी में चलेंगी। ये तिथियां और पारी सामंजस्य से तय होंगी तथा एक बार तय होने तथा ऑनलाइन होने के बाद इसमें परिवर्तन नहीं होगा। तो पूरी ऑनलाइन चीज़ें हैं और अच्छी बात भी है। <clears throat> माफ़ कीजिएगा दोस्तों, थोड़ा सा गला मेरा ख़राब है। अच्छी बात भी है दोस्तों कि ये ऐसे ऑनलाइन अपडेट्स होते हैं तो विद्यार्थी घर बैठे पता जो है कर पाते हैं इन सारी अपडेट के बारे में, क्योंकि फिर स्कूल में फ़ोन करना और वहाँ पूछना, और विशेषकर जो रेगुलर नहीं प्राइवेट हैं तो उनको काफ़ी प्रॉब्लम इसमें होती है, जवाब भी नहीं देते स्कूल से काफ़ी सारे टीचर्स वगैरह। तो ये अच्छी बात है दोस्तों कि ऑनलाइन हो रहा है सब कुछ। बाह्य परीक्षा को निर्धारित की गई तिथि से तीन दिन पहले तक दिए गए लिंक पर अपने कार्य मुक्त होने की सूचना देनी होगी। अतिरिक्त जिला शिक्षा अधिकारी शैक्षिक भूप सिंह तिवारी ने बताया कि बोर्ड द्वारा प्रायोगिक परीक्षा की सामग्री संबंधित संस्था प्रधान महारानी बालिका विद्यालय से प्राप्त कर सकते हैं।
तो ये हो गई दोस्तों बीकानेर की बात। अलग अलग जगह अलग अलग एक स्कूल निर्धारित किए हुए हैं, वहाँ सारे आपको जो प्रैक्टिकल के आइटम्स होते हैं बहुत सारे भूगोल में होते हैं, बड़े बड़े स्केल और सारी चीज़ें होती हैं, तो वो आप वहाँ से ले सकते हैं। तो ऐसे करके दोस्तों बोर्ड की प्रायोगिक परीक्षा पर एक ऑनलाइन वाली छोटी सी अपडेट, बाकी कोई भी ऑथेंटिक जानकारी आएगी तो मैं आप तक पहुँचा दूंगा वीडियोज़ और कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से। तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।